राधे राधे एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Gyan Anusar में। सबसे पहले तो आप सभी को आने वाली हरियाली तीज की ढेरों शुभकामनाएं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ कि हरियाली तीज के व्रत के पूजन में हमें किस किस सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। हरियाली तीज का व्रत श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को रखा जाता है। इसे श्रावणी तीज, छोटी तीज, सिंधारा तीज आदि कई नामों से जाना जाता है। और श्रावण और भादों में लगभग तीन तरह की तीज आती हैं, जिसमें हरियाली तीज, कजरी तीज और हरितालिका तीज होती हैं। और अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग तीजों का व्रत रखा जाता है। तो यहाँ पर मैं हरियाली तीज की पूजा सामग्री आपको दिखा रही हूँ। उसमें देखिए सबसे पहले तो हमें अष्टगंध चंदन ले लेना है और कपूर ले लेना है। चूँकि इसमें शिव जी का पूजन किया जाता है माता पार्वती के साथ, तो कपूर शिव जी को अत्यंत प्रिय होता है। और इसके साथ ये देखिए अबीर आता है, ये ग्लिटर टाइप में, तो ये भी हम रख लेंगे पूजन के लिए। और इसके साथ ही हम यहाँ पर सफ़ेद चंदन ले लेंगे भगवान शिव शंकर को अर्पित करने के लिए। और यहाँ कलावा और कच्चा सूत लिया है मैंने। कच्चे सूत से मैं यहाँ पर जनेऊ बनाऊंगी। अगर जनेऊ है आपके पास तो आप दो जनेऊ रख लें, एक गणपति जी के लिए, एक शिव जी के लिए, और इत्र रख लेंगे हम। और इसके बाद ये देखिए चौघड़े में हमें हल्दी, अक्षत और चंदन और रोली, ये सभी वस्तुएं होती हैं, या तो आप अलग से भी रख सकते हैं चारों चीज़ों को। साथ ही में हमने यहाँ पर धूप बत्ती ले ली है। और इसके साथ ही देखिए हमें दो दिए चाहिए होंगे देसी घी के, शुद्ध देसी घी के दिए आपको लेने हैं। क्योंकि मैं यहाँ पर दीप कलश की स्थापना करूँगी इसलिए मैंने दो दिए लिए हैं। आपको अगर इस दीप कलश की स्थापना नहीं करनी है तो आप आरती के लिए एक ही दिया लें। और साथ में देखिए चौकी पर बिछाने के लिए हमें नया कोरा हरा वस्त्र चाहिए होगा। और अगर पूजा का वस्त्र है आपके पास हरे रंग का तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में देखिए शिव परिवार की फ़ोटो ली है मैंने, जिसमें शिव जी, कार्तिकेय जी, माता पार्वती, गणपति जी और सभी के वाहन भी बने हुए हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से मैंने ये फ़ोटो ले ली है। अगर आपके पास फ़ोटो है तो वो रख लें, वरना इस तरह से आप मिट्टी से शिव परिवार बनाकर भी पूजन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए गणपति जी, माता गौरी और शिवलिंग का निर्माण किया है मैंने। और इसके साथ ही पूजन के लिए देखिए हमें इस तरह से कुछ फूल चाहिए होंगे। यहाँ पर मैंने गेंदे के, गुलाब के, गुड़हल के और बेला के फूल लिए हैं, कुछ बेलपत्र लिए हैं और दूब घास ली है और साथ में भांग की पत्तियां हैं कुछ। और इसके साथ ही देखिए धतूरा, आंकड़े का पत्ता, ये सभी सामग्री ली है। अगर आपको ये सभी सामग्री आसानी से उपलब्ध हो जाती है तो आप पूजा में ज़रूर शामिल करें, और नहीं तो जो सामग्री आपको मिल जाए आप उससे पूजन कर लें। चूँकि अभी सावन का पावन महीना चल रहा है तो इस समय में लगभग सभी शिवालयों के आगे माली बैठे होते हैं और उनके पास लगभग ये सभी सामग्री बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाती है। तो आप एक दिन पहले ही ये सामग्री लाकर घर पर रख लें और अगर शाम को पूजन करने वाले हैं आप तो सुबह भी ला सकते हैं। और देखिए कुछ ऋतुफल ले लें, जो भी ऋतुफल उपलब्ध हो आपके पास आप वो ऋतुफल ले लें। और सावन में इस समय घेवर का बहुत ज़्यादा प्रचलन होता है, बहुत ज़्यादा महत्व होता है। तो यहाँ भोग के लिए मैंने घेवर और जलेबी ली है और साथ में मुख शुद्धि के लिए लौंग इलायची और जल ले लेंगे हम। और देखिए अभिषेक के लिए हमें पंचामृत ले लें आप या कच्चा दूध ले लें और एक लोटा साफ जल ले लें और इस जल में आप गंगा जल ज़रूर मिला लें। और सावन में तो देखिए गंगा जल से अभिषेक आपको शिव जी का डेली करना चाहिए, लेकिन अगर नहीं कर सकते हैं तो इन तीज त्योहारों में गंगा जल से अभिषेक ज़रूर करें। और साथ में देखिए मैंने यहाँ पर सुहाग की सामग्री ली है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी सामग्री है और इसमें हरे रंग की सामग्री मैंने ज़्यादा सम्मिलित की है। और इस सोलह श्रृंगार की सामग्री में आप अपनी सुविधा के अनुसार चीज़ें ऐड कर सकते हैं, लेकिन उनमें चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, महावर और बिछुए ज़रूर होने चाहिए। यहाँ पर मैंने कांसे के बिछुए लिए हैं और अगर आप आर्थिक रूप से सक्षम हैं तो आप कांसे की जगह पर चांदी के बिछुए ले सकते हैं, वरना कांसे के बिछुए तो देखिए सभी लोग ले सकते हैं बड़े ही आसानी से, काफ़ी सस्ते आते हैं। और इस प्रकार से ये वो टोटल सामग्री है जो हमें हरियाली तीज की पूजा के लिए चाहिए होगी। और इसके साथ ही देखिए अगर आप कलश स्थापना करते हैं तो आपको इस तरह से एक लोटा चाहिए होगा। लोटा आप पीतल का या तांबे का ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने लोटा तैयार करके रखा हुआ है, स्वास्तिक बनाकर, कंठ पर मूली बांधकर। और यहाँ पर देखिए आपको पाँच, सात, नौ, ग्यारह या तो आम के पत्ते आप ले लें या अशोक के पत्ते ले लें, जो भी मिल जाए आपको, आप दोनों में से किसी भी तरह के वो पत्ते ले लें। और यहाँ देखिए थोड़े से अक्षत चाहिए होंगे और सुपारी, हल्दी, सिक्का, ये कलश स्थापना की सामग्री है। अगर आप करते हैं कलश स्थापना तो आप ये सामग्री लें और अगर बिना कलश स्थापना के पूजन कर रहे हैं तो इस सामग्री को आप हटा सकते हैं। तो इस प्रकार से हरियाली तीज की ये पूजा सामग्री है। उम्मीद करती हूँ वीडियो से आप सभी को हेल्प मिले। वीडियो अगर थोड़ा भी यूज़फुल रहे तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।